bhagalpur के औद्योगिक थाना क्षेत्र फतेहपुर गांव में bhagalpur के सिटी एसपी शुभम आर्य के नेतृत्व में छापेमारी कर 160 किलो गांजा बरामद किया गया। साथ ही गांजे की तस्करी करने वाले तीन तस्करों को भी गिरफ्तार किया गया है। दरअसल bhagalpur की सीनियर एसपी निताशा गुड़िया को यह गुप्त सूचना मिली कि गांजा तस्कर बड़ी मात्रा में गांजा खपाने के लिए फतेहपुर लाए हैं, जिसके बाद सीनियर एसपी ने सिटी एसपी के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन मामले के उद्भेदन को लेकर किया। पुलिस टीम ने सिटी एसपी के नेतृत्व में फतेहपुर के मोहम्मद बाबर के घर छापेमारी कर 160 किलो गांजा के साथ तीन तस्करों को धर दबोचा। गिरफ्तार गांजा कारोबारियों में बाबर के साथ तनवीर और मोहम्मद तहमीन शामिल थे। तीनों तस्करों को गिरफ्तार कर औद्योगिक थाना लाया गया, जहां पर घंटों सिटी एसपी ने तस्करों के कनेक्शन खंगालने को लेकर छानबीन की। नौगछिया के परबत्ता थाना क्षेत्र के बोरवा मोड़ के पास अज्ञात अपराधियों ने गोली मारकर बोरवा निवासी केला विक्रेता चुनचुन मंडल को घायल कर दिया। गोली चुनचुन मंडल के कनपट्टी को छूते हुए निकल गई। वहीं बारूद के छिड़के से चुनचुन मंडल का चेहरा और कनपट्टी बुरी तरह से घायल हो गया है। घटना के तुरंत बाद उसे इलाज के लिए मायागंज bhagalpur में भर्ती कराया गया। घायल चुनचुन मंडल के भाई किशोर मंडल ने जानकारी देते हुए बताया कि उसका भाई साइकिल पर केला लेकर रोज bhagalpur बेचने जाता था। उसके भाई पर किसने जानलेवा हमला किया उसे कुछ नहीं मालूम। उन लोगों ने मामले की सूचना पुलिस को दे दी है। उधर परबत्ता के थाना अध्यक्ष रामचंद्र यादव ने बताया कि मामले में घायल केला विक्रेता का फर्द बयान लेने के लिए पुलिस पदाधिकारी को अस्पताल भेजा गया है, तो दूसरी तरफ पुलिस मामले की छानबीन कर रही है और आरोपियों के संभावित ठिकाने पर छापेमारी भी की जा रही है। bhagalpur के सबौर स्थित कृषि विश्वविद्यालय में लगातार चल रहे कृषि वैज्ञानिक और शिक्षकों के आंदोलन को लेकर कुलपति ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर पूरे मामले पर अपनी बात रखी। कुलपति अरुण कुमार सिंह ने कहा कि बिहार सरकारी सेवक आचार्य नियमावली उन्नीस सौ छिहत्तर के प्रावधानों का अनुपालन सुनिश्चित कराए जाने हेतु कृषि विभाग बिहार सरकार पटना द्वारा पत्र जारी किया गया था एवं शिक्षकों और कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा किए जा रहे अनशन हड़ताल से संबंधित वार्ता हेतु विश्वविद्यालय स्तर पर 25 नवंबर को अधिकारियों और कृषि विश्वविद्यालय कुलपति के नेतृत्व में उच्च स्तरीय समिति गठित हुई है। टीम के द्वारा शिक्षकों और वैज्ञानिकों के वेतन भुगतान नियमानुसार कराए जाने और कर्मचारियों को हो रही परेशानियों को दूर करने के लिए लगातार इनके मामले को कृषि विभाग और राजभवन तक को अवगत कराया जा रहा है। विश्वविद्यालय अपने कर्मचारियों के वाजिब हक के लिए लगातार कार्य कर रही है। जल्द ही अस्थायी निदान निकाला जाएगा। bhagalpur प्रक्षेत्र के डीआईजी सुजीत कुमार पुलिस जिला नौगछिया के एसडीपीओ कार्यालय का निरीक्षण करने पहुंचे। निरीक्षण के दौरान डीआईजी ने पिछले एक वर्ष में एसडीपीओ दिलीप कुमार द्वारा किए गए कार्यों की समीक्षा की, साथ ही सभी अभिलेखों का संधारण भी किया।
डीआईजी सुजीत कुमार शराबबंदी की मुहिम को और भी कारगर तरीके से फोकस करने के उद्देश्य से नौगछिया पहुँचे थे। उन्होंने बताया कि शराबबंदी को और कैसे प्रभावशाली बनाया जाए जिससे लोगों में जागरूकता आए और लगातार अभियान चलाकर लोगों को जागरूक करना है, जिससे सभी शराब से नफरत करें, इसका कारोबार बंद हो। वहीं पूर्व में शराब कांड में जो भी संलिप्त रहे हैं उन सभी का डेटा तैयार करने का निर्देश दिया गया। साथ ही शराब के सभी कांडों के अनुसंधान की समीक्षा की गई। हाल में हुई आपराधिक घटनाओं के अनुसंधान में तेजी लाने का निर्देश दिया गया। वहीं नौगछिया एसपी कार्यालय और आवास के लिए निर्माण होने के लिए जगह चिन्हित कर लिया गया है। डीआईजी ने बताया कि नौगछिया एसपी और एसडीपीओ दोनों के कार्यालय और आवास के लिए जल्द ही निर्माण कार्य प्रारंभ होगा। इसकी सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। इस दौरान नौगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज, नौगछिया एसडीपीओ दिलीप कुमार सहित नौगछिया पुलिस जिले के सभी अंचल इंस्पेक्टर, सभी थानाध्यक्ष आदि मौजूद थे। बिजली की चोरी रोकने व बकाया बिल वसूली को लेकर विद्युत विभाग की ओर से लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी कड़ी में नाथनगर के गुलदार पट्टी व अन्य इलाकों में एसडीओ कन्हैया प्रसाद के नेतृत्व में अधिकारियों ने यह अभियान चलाया। इस दौरान पाँच बकायेदारों की बिजली काटी गई। हालाँकि उसमें कुछ बकायेदार दुकानदारों ने करीब पचास हजार रुपये का भुगतान वहीं पर किया। विद्युत विभाग के इस अभियान से इलाके के बकायेदारों में खलबली मच गई। वहीं एसडीओ कन्हैया प्रसाद ने कहा कि उपभोक्ताओं का बकाया दस हजार से अधिक होने व नहीं जमा करने पर उनकी बिजली काटी गई और यह अभियान लगातार इलाके में चलेगा। सीटीएस रोड कर्णगढ़ नाथनगर में बने वेंडिंग जोन का उद्घाटन तो 28 अगस्त 2020 को भागलपुर नगर निगम के वर्तमान महापौर सीमा शाह के द्वारा कर दिया गया, लेकिन ना तो अब तक दुकानदार अपनी दुकान लगा रहे हैं और ना ही उसे कोई देखने वाला है। इस वेंडिंग जोन के बन जाने से फुटकर दुकानदारों में एक आस जग गई थी कि अब इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, लेकिन भागलपुर नगर निगम की लेट लतीफी रवैया देख दुकानदारों का अब आस खत्म हो रहा है। नगर निगम क्षेत्र का नाथनगर सीटीएस रोड स्थित वेंडिंग जोन अब तक शुरू नहीं हो पाया। इसके तहत लाखों रुपए खर्च कर वेंडिंग जोन बनकर तैयार हुआ, जो कि अब रखरखाव के अभाव में धीरे धीरे बदहाल हो रहा है। चदरे से बनी छत उजड़ने लगी है, दीवारें भी खस्ताहाल है। आपको बता दें, यहाँ कुल एक सौ छप्पन दुकानें हैं। मिली जानकारी के मुताबिक सीटीएस रोड स्थित वेंडिंग जोन में दुकानों का आवंटन लॉटरी के माध्यम से किया गया था, जिसकी वजह से वेंडरों में मनमुटाव हो गया। कुछ वेंडरों का कहना है कि यहाँ पर किराना के लिए आवंटित दुकानों के बीच में मांस मछली की दुकान आवंटित कर दी गई है, जिससे शाकाहारी ग्राहकों को परेशानी होगी। भागलपुर के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के शमशान घाट में देर रात गोलीबारी एवं रंगदारी मांगते हुए जान मारने की धमकी मामले में पीड़ित दिलीप डोम ने थाने में लिखित आवेदन देकर शिकायत की है। दिलीप डोम ने बताया कि देर रात नेपाली डोम उर्फ चम्मा डोम, शंभू डोम उर्फ मेनी डोम सभी साकिन मिर्जापुर के रहने वाले हैं। उन सभी ने मुझे पिस्तौल दिखाकर घेरा करते हुए गाली गलौज करते हुए दो हजार रुपये छीन लिए और आसमानी फायरिंग करते हुए फरार हो गए। लेकिन थाना लिखित आवेदन देने पर रात भर गश्ती गाड़ी नहीं भेजने पर लोगों में भय का माहौल बनने पर तड़के सुबह सभी डोमलाजा एकजुट होकर थाना परिसर का घेराव करते हुए नारेबाजी करते हुए घटना को अंजाम देने वाले लोगों की गिरफ्तारी की मांग की। इस दौरान विनोद मल्लिक, पंकज मल्लिक सहित मल्लिक परिवार मौजूद देखे गए। इस दौरान पुलिस प्रशासन द्वारा गश्ती गाड़ी एवं गिरफ्तारी की बात कहने पर मामला शांत हुआ। वहीं घटना की छानबीन के लिए पुलिस जुट गई है। देश के प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक सह मुंबई हिस्ट्री सोसाइटी के पूर्व निदेशक डॉक्टर असद रहमानी अपनी टीम के साथ नौगछिया कदवा स्थित गरुड़ के शरणस्थली पहुंचे और पूरे क्षेत्र का जायजा लिया। उनके साथ देश के विख्यात वन जीव जंतु के photographer Dhritiman Mukherjee, Mandar nature club के संस्थापक अरविंद मिश्रा और field research worker Janandan Mandal भी शामिल थे। मध्य विद्यालय खैरपुर कदवा पहुंचने के बाद गरुड़ गार्जियन बालमुकुंद सिंह, डॉक्टर नगीना राय, अशोक सिंह, अरुण यादव और प्रधानाध्यापक अजय झा ने सभी पक्षी प्रेमियों को पुष्पमाला पहनाकर स्वागत किया। वहीं field research worker Janandan Mandal ने पक्षी वैज्ञानिक असद रहमानी को अपने हस्तलिखित स्मृति पत्र देकर सम्मानित किया। उसके बाद सभी ने एसबीओ अमन कुमार, शुभम कुमार, नीतीश कुमार, उत्तम कुमार व वनपाल प्रमोद कुमार के साथ उच्चतर माध्यमिक विद्यालय खैरपुर कदवा परिसर में पौधारोपण किया। इस दौरान मंदार नेचर क्लब के संस्थापक अरविंद मिश्रा ने कहा कि जिस तरह गरुड़ ने कदवा को विश्व के भौगोलिक मानचित्र पर अपनी पहचान बनाई है, उसके लिए कदम कदम पर कदम के पेड़ हो। आज यहाँ की चर्चा देश विदेशों में हो रही है। लोग पर्यटक के रूप में गरुड़ देखने कदवा आ रहे हैं। इसमें सभी लोगों को एकजुट होकर गरुड़ के संरक्षण के लिए सोचना चाहिए। भागलपुर रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय दिवस के मौके पर दिव्यांगजनों के बीच ट्राईसाइकिल, श्रवण यंत्र, बैसाखी का वितरण भी किया गया। भागलपुर की डीडीसी प्रतिभा रानी के नेतृत्व में आयोजित कार्यक्रम के दौरान दिव्यांग के बीच छियानवे ट्राईसाइकिल, दस व्हील चेयर, चार श्रवण यंत्र, सात स्पीक, सत्ताईस बैसाखी सहित अन्य उपकरण को वितरित किया गया। इस दौरान रेड क्रॉस सोसाइटी के कई कर्मचारी और बड़ी संख्या में दिव्यांग मौजूद थे। तिलकामांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन के मुख्य दरवाजे के समीप प्रभारी कुलपति के कार्यशैली से नाराज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने धरना प्रदर्शन किया। धरना के दौरान विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने कुलपति के खिलाफ कई गंभीर आरोप लगाए। विद्यार्थी परिषद के विश्वविद्यालय संयोजक संजय कुमार झा ने कहा कि विश्वविद्यालय के कुलपति भ्रष्ट और निकम्मे हैं और विश्वविद्यालय भ्रष्टाचार का अड्डा बना हुआ है। दीक्षांत समारोह के नाम पर लाखों रुपए की वसूली कर ली गई, लेकिन अब तक दीक्षांत समारोह का आयोजन नहीं हो पाया है। बीएड कॉलेज और डिग्री कॉलेज के नाम पर विश्वविद्यालय प्रशासन भ्रष्टाचार में लिप्त है, जिसको लेकर विद्यार्थी परिषद लगातार धरना प्रदर्शन कर प्रभारी कुलपति को चेतावनी देते हुए राज्यपाल सह कुलाधिपति से ऐसे भ्रष्ट कुलपति पर कार्रवाई करने की मांग करती है। भागलपुर के गोपालपुर थाना क्षेत्र के बड़ी मकनपुर गांव में देर शाम आपसी विवाद में जमकर मारपीट हुई, जहां दबंगों द्वारा एक पक्ष के बलराम मंडल और उनकी चौदह वर्षीय पुत्री लक्ष्मी कुमारी को मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया गया।
दबंगों ने नाबालिग किशोरी के ऊपर सामने से कुल्हाड़ी से वार किया, जिससे किशोरी के सिर पर गहरे जख्म हो गए। सूचना मिलते ही गोपालपुर पुलिस मौके पर पहुंचकर दोनों पिता पुत्री को जख्मी हालत में नौगछिया अनुमंडल अस्पताल भेजा और मामले की जांच शुरू कर त्वरित कार्रवाई करते हुए मौके से दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपी वकील स्वामी सहदेव मंडल है। मामले को लेकर लक्ष्मी कुमारी ने गोपालपुर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है, जिसमें मुकुंद कुमार मंडल, सहिंदर मंडल, संतोष कुमार, राकेश पासवान, वकील गोस्वामी को आरोपित किया गया है। भागलपुर की सुंदरवती महिला कॉलेज इग्नू डिपार्टमेंट में तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी एवं मुंगेर जिला स्थित जीआरएस कॉलेज में 25 साल के कार्यकाल बेमिसाल होने को लेकर सेलिब्रेशन का आयोजन किया गया। आयोजन में मुख्य रूप से तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी के सभी शिक्षक एवं मुंगेर जिला स्थित जीआरएस कॉलेज के सभी शिक्षक एवं शिक्षिकाओं ने केक काटकर सेलिब्रेशन को मनाया और 25 साल बेमिसाल उपलब्धि को लेकर आगे और भी बेहतरीन तरीके से कार्य करने की बात कही।